प्रण्दकार समात्व हो जाता है उसी प्रकार से स्राद करने वाले लोगों की सभी विपत्तियां दूर हो जाते हैं सिगरी विपत्ती विपत्ती पास में आवे ही नहीं कपड़े में सिगरी देवताओं का बास होता दो चीज़ें ऐसी हैं जिसमें सभी देवताओं का बास होता है एक गाय और एक वस्त्र गाय का दान करने से भी सिगरे देवताओं का दान कर दिया है समझ लो और वस्त्र का दान करने से भी सिगरे देवताओं का अपने दान कर दिया है यह दो ऐसे इनके दान करने से घोर विपत्तियां चली जाती है स्राद कर्म की बड़ी महिमें स्राद में वस्र दान सब को करना चाहिए जो व्यक्ति स्राद में वस्र का दान करता है वह यग तबस्यां और कई प्रकार के दान करने का फलप्रा तुकर लेता है जो वेक्टी समाय चित्व से इस रादि के अवसर पर बेविद उपकरणों का धान किरता है रसोई में बनाने वाले वर्दन, चकला, बेलन यहां तक कि इन सब के छिमटा जानता है आप देखें कभी छिमटा जिसमें रोटी बगडी जाती है उसका भी नाम आया, इसमें बेलन का भी नाम आया ऐसे लोग स्वर्ग को प्राप्त होते हैं उनकी सभी कामनाओं की पूर्ती होती है उन्हें तदकाल यग करने का फल प्राप्त होता है सर्व काम, समर्दर्शा, यग्जसा, फलमश्मति उन्हें संपूर्ण यग्य आपको पता ही नहीं होगा यग्य कौन-कौन से होते हैं इतने यग्य हैं कि जिसके गिंती नहीं की जा सकती लेकिन स्राद कर्म में ब्रामण भोजन दान पुर्ण करने से इस्त्री पुरस को संपूर्ण यग्य करने का फल मिलता है सभी कामनाई पूरी हो जाती हैं और सभी यग करने का फल प्राप्त हो जाता है अनेकों प्रकार के वक्ष पदार्द धन्य, धन्य, मीठा, पेठा, गरत सक्कर, खिचडी, मदपर्क, दूद, दूद की बनी होई बस्तु हैं माल पुआ, आदीश रात के समय पर इसका दान जरूर करना चाहिए एक वार फिर बोल दूँ, अपने घर में ये चीज़ें बना कर ब्राह्मनों को भोजन करा दें क्या ग्या है, को सारान मदपर कईच, पया पाय समेवच, शनाधाश पुपान्यो दान, अगनिष्टो मशयत फलम क्या क्या गया, पेठा, वो ही आगरे वाला पेठा जो ये कादसी में मैं आप से बढ़वाता भी हूँ और आपको खिलवाता ही हूँ पेठे को इतना सो माना गया, बढ़िया माना गया पेठा मालपुआ देखो क्या लिखा है पेठा स्राद्धों में पेठा मालपुआ सुद्ध देशीगी की बनी हुई चीजें सक्कर, खिचड़ी, दूद, दूद से बनी हुई बस हुए मालपुआ इन सब चीजों को ब्रामण को खिलाने से वह अग्ष्टियूम यग करने का फल प्रात्त होता है एक बात और सुनलो जो स्राद्धों में ब्रामणों को भोजन कराते हैं उनके पुरखों को आपके द्वारा एक बरस तक के यग करने का फल तत्काल प्रात्त हो जाता है इतनी बड़ी महिमा इस श्राद कर्म में ब्राम्मड को जमाने की और यह तो सब बादे लिखी है कोई अपनी बनावटी नहीं है बरसा रितु के मगानक्षत में पित्रगड दई सुद्ध गोरस तता और विवन प्रकार के भोजन से जिस प्रकार से तरफ्त होते हैं उसी प्रकार से जो लोग स्राद के समय में गयाती रित्में पहुंचकर पित्रों के लिए विराम्मणों को भोजन कराते हैं 45 नमर का इस लोग है पितर अवसी समय सोक रहित हो जाते हैं इसमें इस पर्ष्ट स्री गयाजी की बात कही गई है लिखाए गयायाम हसनश्यईव अदत्ता स्रादेन सूचती इसमें वर्ष्ट किया कि गयाजी में पुर्खे किसी रूप से हाथ बढ़ा करके स्रादेन सूचती ऐसी गयाजी की बहुत यहां दसरत राजाने भी हाथ नदी में से बाहर निकाल कर माता जानकी के हाथ से सराद्ध को स्विकार किया तो 45 नमर का जिश्लोग है आगे यहां पित्रगड सोप रहित होकर अपने लोगों के हाथों से और वो इस गया तीर्थ में हाथ आगे बढ़ा करके सराद्ध को स्विकार करते हैं यहां पका चावल, दुख्द, निर्मित, खीर, घरत, सैद, दही यह सामिक्रियां, यह पुर्वजों के स्राद्ध के लिए बहुत ज़्यादा इसको विसेस मानी गई है का गया है कि जो यहां पर खिचड़ी इत्यादी भी ब्राम्बनों को जमाते हैं, उनके पुर्वज एक वरस तक संतुष्ट रहते हैं जो सत्तु जमाते हैं, माल पुवा, कई बार माल पुवा करना मागया है इसमें तो एक वर लिखा है, लेकर में चार बार बोल गया हूं, माल पुवा जदी, सत्तुवा, यह सब चीज है पुर्वजों को संतुष्ट कर देने वाली हैं दानानी परमो धर्म सद्धी सद्कृत पूजिता तुलोक अस्याद पत्यमी दाना देव विवस्तितम तो बड़ी अच्छी सी बात कही गई है कहा किस धर्ती पर गरीब को भी यह चीज़ें राजा बना देती है तो यदि इश्वर ने दिया है और आपकी छमता है तो नित्य जितना बने उतना दान कर लेना चाहिए